क्या आप जानते हैं कि बिहार की पाँच सबसे बड़ी महिला नेता कौन है और उनका पावर कितना है, उनका राजनीतिक कद कितना है? उनकी राजनीति के बारे में बस हम आपको इतना बता दें कि इस सूची में तो कई ऐसी नेत्रियों का नाम है जो बिहार के कई बड़े बड़े मुख्यमंत्रियों से भी बड़ी हैं और उनका राजनीतिक कद जो है उनसे भी अधिक है। अब आप समझ लीजिए कि बिहार की पाँच महिला सबसे बड़ी नेताओं की हम बात करेंगे और आपको बताएँगे। और इस सूची में जो पाँचवें नंबर की सबसे बड़ी महिला नेत्री हैं उनका नाम Shambhavi Chaudhary है। वो Shambhavi Chaudhary जो इस बार पहली बार चुनाव लड़ी हैं और इस बार पहली ही बार में चुनाव जीत करके लोकसभा पहुँच गई हैं। इनके राजनीति के बारे में बस आप इतना समझ लीजिए कि बिहार सरकार के मंत्री हैं अशोक चौधरी, उनकी ये बेटी है और इनका राजनीतिक पकड़ जो है अभी बहुत नया नया है, लेकिन इनसे संभावनाएँ बहुत ज्यादा हैं और इस कारण से ये बिहार की पांचवी सबसे बड़ी महिला नेता है। इनका जन्म उन्नीस सौ अंठानवे में हुआ है और उसके बाद इनके शिक्षा की बात की जाए तो इन्होंने एमए तक की शिक्षा जो है वो ग्रहण की है। उसके बाद बात की जाए इनके राजनीतिक करियर की तो 2024 के लोकसभा चुनाव में ये समस्तीपुर से लड़ती हैं और चुनाव जीत करके सदन पहुँचती हैं। इनकी राजनीतिक उपलब्धि भले ही इतना सा हो, लेकिन उसके साथ जुड़ा हुआ है कि ये बिहार की सबसे कम उम्र की सांसद है। उसके बाद बिहार में सबसे ज्यादा वोटों से जीतने वाली सांसद है। अब Shambhavi Chaudhary जो है सबसे कम उम्र की भी सांसद है बिहार की, बिहार में सबसे अधिक वोटों से चुनाव जीतने वाली भी सांसद है। पुरुषों को भी इस मामले में पीछे ये छोड़ चुकी हैं। और बात की जाए तो ये वक्ता बहुत अच्छी हैं, ये बोलती बहुत अच्छी है, अच्छा है। उसके बाद बिहार सरकार के मंत्री अशोक चौधरी की बेटी हैं, ये तो हम आपको बता ही दिए हैं। और उसके अलावे लोगों को ऐसा लगता है कि इनसे राजनीतिक संभावनाएँ बहुत ज्यादा हैं और ये बहुत कुछ कर सकती हैं और इसी कारण से इनको हमने पाँचवें नंबर पर स्थान दिया था। उसके बाद इस सूची में अगला जो नाम है, जो बिहार की चौथी सबसे बड़ी नेत्री है, उनका नाम Misa Bharti है। Misa Bharti लालू प्रसाद यादव और Rabri Devi की बेटी है और राजनीतिक कद इनका आप समझ लीजिए कि इस बार के चुनाव में इन्होंने रामकृपाल यादव को चुनाव हरा दिया। इनके बारे में अगर बात की जाए तो इनका जन्म उन्नीस सौ छिहत्तर में होता है। शिक्षा की बात की जाए तो इन्होंने एमबीबीएस की शिक्षा ग्रहण की है, ये डॉक्टर रही हैं, एमबीबीएस पढ़ाई कर चुकी हैं। हालाँकि कभी इन्होंने डॉक्टरी का प्रैक्टिस नहीं किया है। उसके बाद 2014 में पाटलिपुत्रा से पहली बार ये लोकसभा चुनाव लड़ती हैं, लेकिन चुनाव हार जाती हैं। रामकृपाल यादव जो राष्ट्रीय जनता दल छोड़ करके भाजपा में शामिल हुए थे, वो जो है Misa Bharti को चुनाव हरा देते हैं। उसके बाद 2016 का वक्त आता है और 2016 में राज्यसभा जो है राष्ट्रीय जनता दल इनको भेज देती है और वक्त आता है 2019 का। 2019 में फिर से एक बार लोकसभा चुनाव में ये खड़ी होती है पाटलिपुत्रा लोकसभा सीट से, लेकिन फिर एक बार रामकृपाल यादव जो हैं इनको चुनाव हरा देते हैं और फिर वक्त आता है 2022 का। 2022 में फिर से एक बार राजद जो है इनको राज्यसभा भेजती है और सीधा 2024 के लोकसभा चुनाव पर आते हैं। फिर लोकसभा चुनाव 2024 में रामकृपाल यादव के खिलाफ जो है ये तीसरी बार मैदान में उतरती हैं और इस बार जो है अच्छे खासे वोटों से रामकृपाल यादव को चुनाव हरा देती हैं। और इस बात से आप समझ सकते हैं कि इनका राजनीतिक कद कितना बड़ा है कि रामकृपाल यादव जैसे कद्दावर नेता को ये चुनाव हरा देती हैं। अब लालू प्रसाद यादव और Rabri Devi की ये बेटी है, इनसे बहुत ज्यादा संभावनाएं हैं और इस कारण से ये बिहार की चौथी सबसे बड़ी महिला नेता में से एक है। उसके बाद इस सूची में जो तीसरा नाम है वो है Leshi Singh का। वो Leshi Singh जो फिलहाल जनता दल यूनाइटेड की नेत्री हैं, बिहार सरकार में मंत्री रह चुकी हैं और इनके बारे में अगर बात की जाए तो एक बार फिर से 2024 में जब नीतीश कुमार पलटी मारे तब ये फिर से एक बार मंत्री बन गई। इनका राजनीतिक कद इतना बड़ा रहा है कि ये कई बार बिहार सरकार में मंत्री बन चुकी हैं। और इनके बारे में अगर बात की जाए तो इनका जन्म 1974 में होता है। शिक्षा इन्होंने बारहवीं तक की ग्रहण की है, मतलब बारहवीं तक इन्होंने पढ़ाई किया है और 2000 में इनका राजनीतिक करियर शुरू होता है। 2000 में धमदाहा से विधानसभा चुनाव लड़ती हैं समता पार्टी के टिकट पर और समता पार्टी के टिकट पर चुनाव जीतती हैं 2000 में। उसके बाद 2005 का वक्त आता है, 2005 में जनता दल यूनाइटेड के टिकट पर दोबारा से चुनाव लड़ती हैं। समता पार्टी का विलय तब तक जनता दल यूनाइटेड में हो चुका था और इस कारण से इनको जनता दल यूनाइटेड जो है धमदाहा से फिर से मौका देता है और जनता दल यूनाइटेड के टिकट पर ये चुनाव लड़ती हैं, चुनाव जीतती हैं। फिर 2006 में जनता दल यूनाइटेड की ये महिला प्रकोष्ठ की अध्यक्ष बनती हैं। 2010 का वक्त आता है तो 2010 में फिर चुनाव होता है और 2010 का फिर विधानसभा चुनाव जीतती हैं। फिर जो है 2014 में मंत्री बनती हैं बिहार सरकार में। वक्त आता है 2015 का, 2015 के विधानसभा चुनाव में फिर एक बार चुनाव जीतती हैं। फिर 2020 में भी चुनाव जीतती हैं और 2021 में मंत्री बनती हैं और फिर 2024 में भी फिलहाल जो है ये बिहार सरकार की मंत्री हैं। मतलब 2000 में जो पहली बार इन्होंने चुनाव जीता था उसके बाद इन्होंने कभी हार का मुंह देखा ही नहीं और लगातार चुनाव जीतती रही। अब इस बात से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये कितनी बड़ी नेत्री होंगी और इनकी राजनीतिक पकड़ जो है वो कितनी ज्यादा होगी। बाकी इस सूची में जो दूसरा सबसे बड़ा नाम है वो है Rabri Devi का। मतलब बिहार की दूसरी सबसे बड़ी महिला नेता का नाम लिया जाएगा तो वो Rabri Devi होंगी। Rabri Devi लालू प्रसाद यादव की पत्नी है, तेजस्वी प्रसाद यादव की माता जी हैं और ये बिहार की मुख्यमंत्री रह चुकी हैं। इनके बारे में अगर बात की जाए तो इनका जन्म उन्नीस सौ उनसठ में हुआ और शिक्षा की बात की जाए तो ये आठवीं तक की इन्होंने पढ़ाई की है, आठवीं तक की शिक्षा ग्रहण किया है इन्होंने। उसके बाद वक्त उन्नीस सौ संतानवे का आता है, जब उन्नीस सौ संतानवे में लालू प्रसाद यादव को जेल जाना होता है तब Rabri Devi रातों रात मुख्यमंत्री बनती हैं और उसके बाद तीन बार मुख्यमंत्री बिहार की बनती हैं। ये बिहार के मुख्यमंत्री तीन बार रही। 25 जुलाई उन्नीस सौ संतानवे से 11 फरवरी उन्नीस सौ निन्यानवे तक पहला कार्यकाल जो था इनका रहा। दूसरा कार्यकाल जो रहा वो 9 मार्च उन्नीस सौ निन्यानवे से लेकर के 2 मार्च 2000 तक रहा और तीसरा कार्यकाल जो रहा इनका वो 11 मार्च 2000 से लेकर के 6 मार्च 2005 तक, मतलब तीसरा कार्यकाल जो था इनका पूरा पांच साल तक चला। और वक्त आया 2005 का। 2005 में वैशाली के राघोपुर से ये विधानसभा चुनाव जीती, जीत करके विधानसभा पहुंची, लेकिन फिर जनमत इनके पक्ष में नहीं था और तब नीतीश कुमार जो हैं बिहार के मुख्यमंत्री बने और Rabri Devi जो है विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष बनी, विपक्ष की नेता चुनी गई। 2012 से फिर विधान परिषद की सदस्य हैं ये और विपक्ष की नेता भी रही हैं। 2014 के लोकसभा चुनाव में ये सारण से चुनाव लड़ी थी, लेकिन राजीव प्रताप रूडी ने इनको चुनाव हरा दिया था। बावजूद उसके ये बिहार की दूसरी सबसे बड़ी महिला नेत्री हैं और इनका राजनीतिक कद इतना बड़ा रहा है कि ये दो तीन तीन बार बिहार के मुख्यमंत्री रही हैं। उसके बाद लगातार विधान परिषद में नेता प्रतिपक्ष रही हैं जब बिहार के सरकार में इनकी पार्टी भागीदार नहीं रही है। तो इस सूची में जो बिहार की सबसे बड़ी महिला नेत्री हैं उनका नाम है Renu Devi. अब आप सोच रहे होंगे, हैरत में होंगे कि Renu Devi क्यों आखिर Rabri Devi से ऊपर चली गई और Rabri Devi से बड़ी नेत्री कैसे हो गई। तो हम आपको बता देते हैं कि Rabri Devi मुख्यमंत्री रही हैं, लेकिन Renu Devi को लेकर के चर्चा चलता है कि भारतीय जनता पार्टी जो है इनको मुख्यमंत्री का उम्मीदवार घोषित कर सकती है। मतलब भारतीय जनता पार्टी की तरफ से मुख्यमंत्री का कैंडिडेट हो सकती हैं और इनका राजनीतिक कद भी बहुत बड़ा रहा है, बिहार के उप मुख्यमंत्री पद पर भी रही हैं और इस कारण से इनके पास भविष्य की संभावना है कि ये बिहार के मुख्यमंत्री के पद को सुशोभित कर सकती हैं और इस कारण से हमने इनको सबसे आगे रखा है, सबसे ऊपर रखा है। इनके बारे में बात की जाए तो जन्म इनका उन्नीस सौ उनसठ में होता है, शिक्षा इन्होंने भी बारहवीं तक की ग्रहण की है और उन्नीस सौ में ये पहली बार बिहार विधानसभा चुनाव लड़ती हैं, लेकिन हार जाती हैं। उन्नीस सौ पंचानवे में चुनाव लड़ी और हार गई। 2000 का वक्त आता है, फिर 2000 में बेतिया से चुनाव जीतती हैं और फिर 2015 तक विधायक रहती हैं, मतलब 2000 जीतती हैं, 2005 जीतती हैं, 2010 जीतती हैं, लगातार तीन टर्म तक बेतिया से चुनाव जीतती हैं। फिर 2005 से 2009 तक बिहार सरकार में कला संस्कृति और खेल मंत्री रहती हैं। 2014 से 20 तक जो है ये भारतीय जनता पार्टी की राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रहती हैं। 2015 का विधानसभा चुनाव ये होता है तो ये हार जाती हैं और फिर 2020 के विधानसभा चुनाव की बात की जाए तो ये 2020 के विधानसभा चुनाव में जीतती हैं, जीत करके बिहार की उप मुख्यमंत्री बनती हैं। और अब आलम यह है कि कभी नीतीश कुमार अगर अलग होते हैं और भारतीय जनता पार्टी अगर नाम की घोषणा करती है मुख्यमंत्री कैंडिडेट की, तो बहुत संभावना है कि Renu Devi जो है भारतीय जनता पार्टी के तरफ से मुख्यमंत्री की प्रत्याशी हो सकती हैं। और इस कारण से हमने इनको सबसे ऊपर रखा और बिहार की सबसे बड़ी महिला नेत्री के रूप में स्थान दिया। बाकी आप इन पांचों नेत्रियों के बारे में क्या सोचते हैं और आपको क्या लगता है कि इनकी राजनीतिक कद कितना ज्यादा बड़ा है और नीतीश कुमार से बड़ा है कि नहीं इन लोगों का कद, या फिर कई मुख्यमंत्रियों को ये पीछे छोड़ती है या नहीं? अपनी राय कमेंट करके हम तक भेज दीजिएगा और देखते रहिएगा Janta Junction. बहुत बहुत धन्यवाद।